नमस्कार मैं वीर सिंग सभी दर्शकों का स्वागत करता हूँ दोस्तो सोनेगाँ पुलिस थाना अंतरगत सौलंबी नगर जहां एक बुज़ुर्ग अपने घर में पिछले कुछ दिनों से अकेले रहते थे सुदर बताते हैं कि उसके बाकी घर वाले बच्चे बाहर रहते हैं और कुछ दिनों से वो बुज़ुर्ग अकेले यहां रहा करते थे सौंबार की देर रात तीन अग्यात हत्यार बंद आरोपी घर में घुसकर लगभग 34 लाख रुपए का सामान लेकर फरार हो गया जब इस घटना हुई तब वो बुज़ुर्ग उस चोरों से लड़ने शुरू किया मतलब एक बीज बचाव करना शुरू किया लेकिन उस बीज बचाव में उन पे उन आरोपियों ने हामला कर दिया अगले दिन सुबह जैसी मॉर्णिंग में वहां के अस्थानिक लोगों को पता चली परुस्यों को पता चली वह ऐसे ही पुलिस स्टेशन को खबर दी गई और संबंधित सभी पुलिस के अलाधिकारी इस घटना पे वहां पे पहुंशे घर में और पुलिस CCTV फूटेज के अधार पे वहां पे जाच परतार कर रही है माडम पी आई सो नेगाओ सर्वान नी स्पोटला इमिजेटली विजिट के लिली आए आमची इन्वेस्टिकेशन कार, डॉग यूनिट, इंगर प्रिंट ब्यूरो आणि जे-जे एक्सपर्ट अस्तात ते सर्व आणून सर्व एंगल्स ने ता पास सालो आए ते सिनेर सिटिजन ओरते एक्सपर आथ होते तेसे मुल आउट आफ स्टेट आणि आउट आफ काही बाहर सुद्दा हें पढ़िए तेसे मुल्गी रहात होती हुथी लिश्पितल पन आ हे तेसे जावायाचा आणि तेसे एक्से टीटमेंट चालो आए लेकिन देखने वाली बात यह है कि आगे इस पे क्या कारवाई होती है या फिर कौन से लोग है जो इस तरीके से अंजाम दिये इतने बड़ी घटना को इस पीज़ेक बड़ा प्रस्ण ये भी है कि जब भी कोई बुजुर्ग घर में अखेले है या फिर कोई वेक्ति अपने घर को छोड़ करके किसी फंक्शन पाटी के कुछ दिनों के लिए घर छोड़ करके लॉक करके कहीं बाहर जाते हैं तो लोगों का एक दाइत्व है कि अपने नजदी की संबंधित पुलिस टेसर में इसकी एक जानकारी दे दे कारण से बाहर जा रहे हैं या फिर उनके घर में गस्त बढ़ा देगी वीशेश ध्यान रखेंगी तो घटना घटनी की संभावना है वह कम हो जाती है इस मामले में क्या होता है कौन से आरोपी सामने आते हैं बिस्यान जरूर आप तक लेकर आए वीडियो जर्नलिस अखलेश भारदवाज के साथ मैं वीर सिंग आप द